Top four best performance centric smartphones under twenty five thousand rupees. तो अगर आप भी पच्चीस हज़ार रुपीज़ के बजट प्राइस रेंज में एक one of the best gaming smartphone purchase करना चाहते हैं, जहां पर आपको पावरफुल प्रोसेसर के साथ साथ अच्छे खासे स्पेसिफिकेशंस भी देखने को मिल जाए, चाहे फिर कैमरे की बात कर लें या फिर डिस्प्ले क्वालिटी की बात कर लें या फिर डिजाइन की बात कर लें, सब कुछ एकदम टॉप नॉच लेवल वाला देखने को मिल जाए। एंड कंफ्यूज हो कि अभी के टाइम पे आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ की बजट प्राइस रेंज में कौन से स्मार्टफोन के साथ जाना चाहिए, सो प्रॉपर एंड तक बन रहेगी ताकि आपको पूरी और सही जानकारी मिल पाए। सो बिना किसी देरी के चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर हम बात करें हमारी लिस्ट के सबसे पहले स्मार्टफोन के बारे में, तो वो हमने रखा है पोको की तरफ से आने वाला Poco X six Pro five G smartphone. और ये जो स्मार्टफोन है इस बजट का one of the best gaming smartphone है, तो आप इस स्मार्टफोन को कंसीडर कर सकते हैं अगर आपको अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड rupees एक बढ़िया सा कमाल का गेमिंग स्मार्टफोन परचेज करना है। बात करें अगर हम Poco X six Pro five G smartphone के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए बजट रेंज के अकॉर्डिंग काफी बढ़िया प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो कि है मीडियाटेक डायमेंसिटी 8300 का अल्ट्रा चिपसेट, जो कि 3.35 गीगाहर्ट्ज पर clocked powerful octa core 5G processor है। और ये प्रोसेसर काफ़ी ज़्यादा फास्टेस्ट है। इसके अलावा आपको एट जीबी रैम सपोर्ट के साथ two hundred fifty six GB तक की इनबिल्ट मेमोरी भी देखने को मिल जाती है। एंड वहीं आपको बैटरी के तौर पर भी फाइव थाउजेंड एम एच की काफ़ी बढ़िया बड़ी बैटरी के साथ 67 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और जो प्रोसेसर आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलता है वो शायद ही आपको किसी और ब्रांड के साथ इस बजट प्राइस में देखने को मिले। इसके अलावा बात करें अगर इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंचेस की एक OLED screen देखने को मिल जाती है, जो कि twelve hundred twenty into twenty seven hundred twelve pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो four hundred forty six P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको H D R ten plus का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, एटीन हंड्रेड निट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। इसके अलावा कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ वन हंड्रेड ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। सो मैं तो कहूंगा कि बजट रेंज के अकॉर्डिंग आपको डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस भी शायद ही आपको किसी स्मार्टफोन में देखने को मिले। इसके अलावा अगर बात करें एट the end इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको sixty four plus eight plus two megapixel का ट्रिपल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है विद ओ I S support. और आप यहाँ से मैक्सिमम फोर के क्वालिटी में ट्वेंटी फोर एफ पी एस पर अपनी वीडियोस को अल्ट्रा एच डी में रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं आपको सामने की तरफ भी सिक्सटीन मेगापिक्सल का काफी बढ़िया सेंसर देखने को मिल जाता है। इसके बाद चलिए अब बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट के नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में। और नेक्स्ट नंबर पे हमने रखा है नथिंग की तरफ से आने वाला Nothing phone two A five G smartphone. और ये जो स्मार्टफोन है ये भी अभी के टाइम पे आपको twenty four twenty five thousand rupees की प्राइस में देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर भी आपको कमाल के स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाती है, एक काफी यूनिक डिजाइन देखने को मिल जाती है। तो जिनको भी बेसिकली नथिंग के फोन पसंद है या फिर यूनिक डिजाइन वाले फोन पसंद है तो वो लोग इस स्मार्टफोन को कंसीडर कर सकते हैं। अगर हम डिटेल से बात करें Nothing phone two A five G smartphone के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको प्रोसेसर मीडियाटेक डायमेंसिटी 7200 प्रो का 2.85 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक एक पावरफुल ऑक्टा कोर 5G processor देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा आपको एट जीबी रैम सपोर्ट के साथ मैक्सिमम 128 जीबी तक इनबिल्ट मेमोरी भी देखने को मिल जाती है। वहीं पर अगर बात करें बैटरी स्पेसिफिकेशंस के बारे में, 5000 mAh की काफी बढ़िया बड़ी बैटरी के साथ आपको यहाँ पर मैक्सिमम 45 वाट तक का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। एंड हाँ, अगर वहीं पे बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो डिस्प्ले के तौर पर आपको यहाँ पर 6.7 इंचेस की एक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि ten eighty into twenty four hundred twelve pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो three hundred ninety four P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है, 1100 निट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। एंड वहीं फॉर स्मूथ एक्सपीरियंस 120 हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिल जाएगा। इसके बाद एट the end अगर बात करें वहीं पे इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको 50 प्लस 50 मेगापिक्सल का डुअल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है विद OIS support. और आप यहाँ से इजिली 4K quality में अपनी वीडियोस को 30 FPS पर रिकॉर्ड कर सकते हैं। एंड सामने की तरफ भी आपको 32 मेगापिक्सल का एक काफी बढ़िया सेंसर देखने को मिल जाता है। Then चलिए इसके बाद अब बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट के एक और नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में। और नेक्स्ट नंबर पे हमने रखा है वन प्लस की तरफ से आने वाला नॉर्ड 3 5G smartphone. और ये स्मार्टफोन मेनली उन लोगों के लिए है जिनका जो बजट है बीस इक्कीस हजार रुपीज तक ही है और वो लोग इस बजट में एक one of the best performance centric smartphone purchase करना चाहते हैं वन प्लस की तरफ से आने वाला, तो उनके लिए यह स्मार्टफोन काफी बढ़िया रहेगा because इस स्मार्टफोन की जो प्राइसिंग है अभी के टाइम पे काफी ज्यादा ड्रॉप हो चुकी है। और इन स्पेसिफिकेशन के साथ आने वाले जो स्मार्टफोन है वो आपको नॉर्मली तीस पैंतीस हजार रुपीज की बजट प्राइसिंग में देखने को मिलते हैं, बट अभी के टाइम पे आप इसे सिर्फ बीस इक्कीस हजार रुपीज की बजट प्राइसिंग में ग्रैब कर पाएंगे। तो आपके लिए काफी ज्यादा ग्रेट डील हो सकती है अगर आप इस स्मार्टफोन के साथ जाते हैं। तो अगर डिटेल से बात करें हम नॉर्ड 3 5G smartphone के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो ये जो स्मार्टफोन है वो out of the box Android 13 पर वर्क करता है। एंड यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए मीडियाटेक डायमेंसिटी 9000 का चिपसेट देखने को मिल जाता है, जो कि 3.05 गीगाहर्ट्ज़ पर क्लॉक्ड काफी ज्यादा पावरफुल ऑक्टा कोर 5G processor है। एंड यहाँ पर आपको एट जीबी तक की RAM support and one hundred twenty eight GB की इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिलती है। और इसके अलावा आपको वहीं पर बैटरी के तौर पर भी फाइव थाउजेंड एम एच की काफी बड़ी बैटरी के साथ 80 वाट का super VOOC fast charging support आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो आप इस स्मार्टफोन को भी कंसीडर कर सकते हैं अगर आपको पावरफुल गेमिंग के साथ साथ एक अच्छा खासा कैमरे स्पेसिफिकेशन चाहिए तो। इसके बाद अगर वहीं पे बात करें इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर 6.74 इंचेस की एक एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलती है, जो कि 1214 टू 2772 पिक्सल्स की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो 450 PPI pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको 1415 निट्स तक की पीक ब्राइटनेस भी मिल जाती है, HDR10 plus का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। एंड वहीं आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और इसके बाद अगर वहीं पे एट the end बात करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको 50 megapixel plus 8 megapixel plus 2 megapixel का ट्रिपल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिलता है विद OIS support. और आप यहाँ से मैक्सिमम 4K quality में अपनी वीडियोस को 30 FPS पर अल्ट्रा HD में ईजिली रिकॉर्ड कर पाओगे। एंड इसके अलावा भी आपको 16 मेगापिक्सल का एक सामने की तरफ सोनी IMX का सेंसर देखने को मिल जाता है। Then चलिए फाइनली अब बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट के एक और नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो कि हमारी लिस्ट का फोर्थ नंबर वाला स्मार्टफोन है। तो वो हमने रखा है सैमसंग की तरफ से आने वाला Samsung Galaxy F fifty five five G smartphone. तो जिनको भी अभी के टाइम पे सैमसंग का एक वन ऑफ the best या फिर latest five G smartphone purchase करना है तो वो लोग इस स्मार्टफोन को कंसीडर करेंगे। एंड अगर आप नॉर्मल गेमिंग करते हैं तो आप इससे नॉर्मल गेमिंग भी इजिली परफॉर्म कर पाएंगे। और सैमसंग का जो यूआई होता है मेनली काफ़ी बढ़िया होता है और इसके डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी बढ़िया होती है, कैमरे क्वालिटी काफ़ी बढ़िया होती है। तो अगर आप एक ऑलराउंडर स्मार्टफोन परचेज करना चाहते हैं तो आप इस स्मार्टफोन की तरफ भी जा सकते हैं। तो चलिए डिटेल से बात कर लेते हैं Samsung Galaxy F fifty five five G smartphone के स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए Qualcomm Snapdragon seven gen one का एक टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ पे clocked powerful octa core five G processor देखने को मिल जाएगा, जहां पर आपको एट जीबी रैम सपोर्ट के साथ maximum one hundred twenty eight GB तक की इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिल जाती है। इसके अलावा आपको बैटरी के तौर पर भी 5000 थाउजेंड एम एच की काफ़ी बढ़िया बड़ी बैटरी के साथ मैक्सिमम 45 वाट तक का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। एंड इसके अलावा वहीं पर अगर बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो डिस्प्ले के तौर पर आपको यहाँ पर 6.7 इंचेस की एक सुपर एमोलेड प्लस स्क्रीन देखने को मिल जाती है, जो कि ten eighteen to twenty four hundred pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो three hundred ninety three P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको थाउजेंड निट्स तक की पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट सपोर्ट देखने को मिल जाता है। एंड एट the end अगर बात करें वहीं पे इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको fifty plus eight plus two mega pixel का एक ट्रिपल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है विद ओ I S support. और आप यहाँ से मैक्सिमम फोर की क्वालिटी में थर्टी एफ पी एस पर इजिली अल्ट्रा एच डी में अपने वीडियोज को रिकॉर्ड कर सकते हैं। एंड यहाँ पर आपको सामने की तरफ भी 50 मेगापिक्सल का एक काफी बढ़िया सेंसर देखने को मिल जाता है। तो ये रहे top 4 best gaming smartphones जो कि आपको under 25000 रुपीज इजीली देखने को मिल जाते हैं। सो आप अपने चॉइस या फिर अपने नीड यूजर्स के बेसिस पर किसी भी स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं। So at the end of this video I hope कि आपको इस वीडियो से काफी कुछ सीखने को मिला होगा और ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इन्फॉर्मेटिव रही होगी। सो अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को सिंपली कर दीजिएगा लाइक और चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो तब तक के लिए राधे राधे।